Hello everyone, I hope you all are doing fine. आज के इस वीडियो में मैं आपको डेंटल कोर्स और dentistry की ब्रांचेस के बारे में बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Dentistry एक मेडिकल ब्रांच होती है जिसमें ओरल कैविटी से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं, फॉर एग्जांपल टूथ से रिलेटेड, टंग, गम्स या फिर जॉ बोन के फ्रैक्चर्स या फिर facial reconstruction surgeries, dental implants, ये सब आते हैं। सो, इसके कोर्स का नाम होता है bds यानी कि बैचलर इन डेंटल सर्जरी। ये फाइव इयर्स का कोर्स होता है जिसमें four years academics plus one year internship include होता है। उसके बाद आती है mds यानी कि मास्टर्स इन डेंटल सर्जरी, जिसमें एट Clinical branches होती हैं और एक होती है Non-clinical ब्रांच। तो इन ब्रांचेस के बारे में सीरियल वाइज हम पढ़ते हैं। सबसे पहले आता है OMDR यानी कि oral medicine diagnosis and radiology. Medicine diagnosis यानी कि बीमारियों को डायग्नोज करना सीखना होता है, उनका ट्रीटमेंट प्लान क्या है, प्लस रेडियोग्राफी यानी कि एक्सरे लेने की टेक्निक सिखाई जाती हैं, एक्सरे कब लेना चाहिए, कैसे लिया जाता है। आजकल आपको पता ही है डिजिटल एक्सरेज आते हैं। पहले एक्सरेज जो थे वो फिल्म्स पे ज़्यादातर दिए जाते थे, आजकल आपके फ़ोन पे ही डायरेक्ट ट्रांसफ़र किया जाता है। इसमें बेसिकली OPG, IOPA या फिर CBCT भी इंक्लूड होता है। CBCT ज़्यादा एडवांस्ड होता है जो जनरली इम्प्लांट्स में यूज़ होता है। उसके बाद सेकंड जो ब्रांच होती है वो होती है PhD यानी कि पब्लिक हेल्थ dentistry, जिसे हम कम्युनिटी dentistry भी कहते हैं। इसमें बेसिकली आप नाम से ही पता लगा सकते हैं पब्लिक हेल्थ यानी कि लोगों को ओरल हेल्थ और ओरल हाइजीन के बारे में अवेयर किया जाता है। सर्वेज किए जाते हैं, कैंप ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, लोगों को राइट ब्रशिंग टेक्निक सिखाई जाती हैं, डेंटल चेकअप्स किए जाते हैं। सो बेसिकली ये सब इंक्लूड होते हैं पब्लिक हेल्थ dentistry में। उसके बाद थर्ड ब्रांच आती है oral and maxillofacial surgery. Maxilla हम अपर जो को कहते हैं और फेशियल यानी कि फेस। सो बेसिकली जितनी भी सर्जरीज आती हैं फेस से रिलेटेड, जैसे कि एक्सट्रैक्शन हो गया, कोई दांत निकालना है, जनरली विजडम टूथ निकाले जाते हैं। उसके बाद जो का फ्रैक्चर है या फिर इन्फेक्शन है, एब्सेस है, एब्सेस की IND यानी कि इंसिजन एंड ड्रेनेज करनी है, उसके बाद या फिर सिस्ट निकालना है। सो बेसिकली ये सभी surgeries oral and maxillofacial surgery के अंडर आती हैं। उसके अलावा आजकल जो न्यू मॉडल्स होते हैं वो अपनी फेशियल रिकंस्ट्रक्शन सर्जरीज भी कराते हैं। ये भी ओरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जन के द्वारा ही की जाती हैं। उसके बाद फोर्थ ब्रांच आती है prosthodontics and crown and bridge. Prostho का मतलब आर्टिफिशियल, डोंटिक्स का मतलब टीथ, यानी कि नेचुरल जितने भी टीथ होते हैं जब वो मिसिंग होते हैं तो उनकी जगह पे उनको रिप्लेस करने के लिए हम आर्टिफिशियल टीथ लगाते हैं।
फॉर एग्जांपल आपने क्लिनिक्स में देखा होगा जितने भी ई डेंचुलस पेशेंट्स आते हैं, यानी कि जिनमें एक भी दांत प्रेजेंट नहीं होता है, उनको हम सी डी यानी कि कंप्लीट डेंचर प्रोवाइड कराते हैं। या फिर अगर किसी पेशेंट में एक या दो दांत मिसिंग है तो उनको हम क्राउन या फिर ब्रिज प्रेफर करते हैं। उसके बाद आता है फिफ्थ ब्रांच जो है कंजर्वेटिव dentistry एंड एंडोडोंटिक्स, यानी कि अगर किसी टीथ में कैविटी है तो उसकी हम रेस्टोरेशन कर देंगे, फिलिंग कर देंगे, तो इसे हम कंजर्वेटिव कहते हैं। उसके बाद अगर कैविटी पल्प तक पहुंच गई है तो इसमें पल्प इन्वॉल्व हो रही है तो हमें दांत के अंदर जाना पड़ेगा, यानी कि आरसीटी करनी पड़ेगी, इसलिए इसे हम एंडोडोंटिक्स कहते हैं। उसके बाद सिक्स्थ जो ब्रांच होती है वो होती है ऑर्थोडोंटिक्स। ऑर्थोज का मतलब होता है करेक्ट एंड डोंटिक्स का मतलब टूथ। सो बेसिकली जिनमें दांत आगे पीछे होते हैं या फिर क्राउडिंग होती है या फिर स्पेसिंग होती है, सो बेसिकली इन सभी केसेस में हम ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट करते हैं, यानी कि जिसमें ब्रेसेस वगैरह लगाए जाते हैं। अब सेवन्थ ब्रांच आती है पीडियाट्रिक एंड प्रिवेंटिव dentistry, जिसको हम पीडोडोंटिक्स भी कहते हैं। पीडो का मतलब बच्चे और डोंटिक्स का मतलब टीथ। सो बेसिकली बच्चों में जो मिल्क टीथ होते हैं, जिन्हें हम प्राइमरी टीथ कहते हैं, ट्वेंटी होते हैं, उनको ठीक करना, प्लस जो ट्वेंटी टीथ जब गिर जाते हैं उसके बाद आते हैं परमानेंट टीथ। जब तक परमानेंट टीथ नहीं आते तब तक हम प्राइमरी जो दूध के दांत हैं उनको कैसे प्रिजर्व रखते हैं, उनको कैसे बचाते हैं, जिसमें हम जनरली फ्लोराइड एप्लीकेशन करते हैं, उनकी फिलिंग भी होती है, प्लस आरसीटी तो हम अडल्ट्स में करते हैं, जिसे हम बच्चों के केस में पल्पेक्टमी कहते हैं। पर ये ब्रांच अलग क्यों बनाई, यहाँ पे हमें समझना पड़ेगा कि पेशेंट जो है यहाँ पे बच्चे हैं। अब बच्चों में पेशेंस बहुत कम होती है, प्लस उन्हें डर बहुत जल्दी लगता है, तो यहाँ पे बच्चों को टैकल करना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए ये अलग से ब्रांच बनाई गई ताकि इसमें बच्चों को कैसे टैकल करना है, उनका कैसे ट्रीटमेंट करना है, ये सब प्रॉपर अच्छे तरीके से सिखाया जाता है। उसके बाद आती है एट्थ ब्रांच जो है पेरियोडोंटिक्स। पेरी का मतलब होता है अराउंड और डोंटोज का मतलब होता है टीथ। सो बेसिकली टीथ के अराउंड जो भी स्ट्रक्चर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल गम्स होते हैं, जिंजाइवा होती है, और एक वीडियो में मैंने आपको बताया भी था जो हमारी टीथ की रूट होती है वो बोन से पेरियोडोंटल लिगामेंट्स के थ्रू जुड़ी हुई होती है। सो इनमें जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, इन्फेक्शन होता है, इन सबको ट्रीट किया जाता है। उसके अलावा जो टीथ क्लीनिंग होती है, जिसे हम स्केलिंग भी कहते हैं, ये भी पेरियोडोंटिक्स में ही की जाती है। उसके बाद नाइन्थ Non-clinical ब्रांच आती है जिसे हम ओरल पैथोलॉजी कहते हैं। ओरल पैथोलॉजी यानी कि ओरल कैविटी से रिलेटेड जितनी भी पैथोलॉजीज हैं, डिसऑर्डर्स हैं, उन सभी के बारे में पढ़ना होता है। प्लस फॉर एग्जांपल अगर कैंसर है तो उसका बायोप्सी करनी है, उसका डायग्नोसिस कैसे होगा, या फिर अगर नॉर्मल नंबर से ज़्यादा है टीथ की नंबर या फिर कम है, या फिर टंग की जो नॉर्मल शेप होती है अगर उससे ज़्यादा बड़ी है, उससे छोटी है। सो बेसिकली ओरल कैविटी में जितने भी प्रॉब्लम्स होती हैं उन सब के बारे में ओरल पैथोलॉजी में पढ़ा जाता है। So yes, this is all about today's video. I hope आप सभी को समझ में आई होगी। अगर अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करना, प्लस सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। Thank you.